हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए लाइफ साइकिल ऑफ leptocorisa। अगर आप leptocorisa के साथ साथ Gundhi Bug और Rice bug का भी लाइफ साइकिल कह सकते हैं और आपको ये तीनों नेम ही याद करने हैं क्योंकि इन तीनों नेम से आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, जो लाइफ साइकिल होता है leptocorisa का, वो हमारा पूरा का पूरा धान के पौधे पर यानी राइस के प्लांट पर डिपेंड होता है। तो Gundhi Bug हमारा कहाँ रहता है? धान के पौधों पर रहता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है Gundhi Bug में प्रजनन वर्ष भर होता है, यानी जो रिप्रोडक्शन होता है वो Gundhi Bug में या फिर Rice bug में पूरे साल होता है। नेक्स्ट है अडल्ट फीमेल के पश्चात धान की पत्तियों पर कतार में अंडे जमा करती हैं। तो जो अडल्ट होती हैं, अडल्ट फीमेल होती हैं, वो अपने जनन के बाद अंडों को धान की पत्तियों पर एक कतार में रखती हैं, जमा करती हैं। अभी मैं आपको आगे फिगर में दिखाने वाली हूँ ये चीज़। नेक्स्ट है एक फीमेल लगभग 28 एग देती है। कितने एग देती है एक बार में? 28 एग्स देती है और एक एग 1 एम एम लंबे अंडाकार काले रंग के तथा चपटे होते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि फीमेल एक बार में 28 एग देती है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में पूछ लेता है। और एग की लंबाई कितनी होती है? 1 एम एम और अंडाकार शेप के होते हैं, काले रंग के होते हैं। इसके बाद आता है अंडे चिपचिपे पदार्थ द्वारा पत्तियों से चिपके रहते हैं। तो अगर धान की पत्तियों पे ऐसे ही आप एग रख देंगे तो वो नीचे चले जाते हैं। तो जब ये एग देती है तो एक चिपचिपा पदार्थ छोड़ती है जिससे अंडे उस पत्ती पर चिपके रहते हैं, एक कतार में यानी एक लाइन में चिपके रहते हैं। लगभग एक सप्ताह बाद अंडों से युवा निम्फ निकलते हैं। तो जो अंडे फूटने का टाइम होता है वो होता है वन वीक। वन वीक में निम्फ निकलते हैं इन अंडों से, जो पंख विहीन होते हैं, जिनमें पंख नहीं होते हैं। लगभग छः अवस्थाओं से गुजरकर, मतलब छः अवस्थाएँ आती हैं इसके लाइफ में, उन अवस्थाओं से गुजरकर ये तीन सप्ताह में वयस्क बन जाता है। तो जो निम्फ निकला एग से वो छः अवस्थाएँ अपनी पार करेगा अपनी लाइफ की, उसके बाद वो वयस्क बनता है और इस पूरे प्रोसीजर में उसको टाइमिंग लगता है थ्री वीक्स का। तो फ्रेंड्स, फीमेल जो एग देती हैं पत्तियों पर वो कुछ इस तरह से लाइन में रहते हैं, यानी कतार में रहते हैं और एग फूटने के बाद उनसे निम्फ निकलता है, निम्फ के बाद अडल्ट बनता है। एग फूटकर निम्फ बनने में वन वीक का टाइम लगता है और निम्फ से अडल्ट बनने में थ्री वीक का टाइम लगता है। नेक्स्ट पॉइंट है लगभग एक सप्ताह में वयस्क प्रजनन योग्य हो जाते हैं तथा एक माह तक जीवित रहते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि एग फर्टिलाइज्ड होने में वन वीक का टाइम लगा, निम्फ से अडल्ट बनने में थ्री वीक्स का टाइम लगा और अडल्ट को एग देने के लिए वन वीक का टाइम और लगता है और एग देने के लायक जब हो जाता है अडल्ट, उसके बाद वो वन मंथ तक ही जीवित रहता है। इसके बाद है धान की एक फसल में लगभग Gundhi Bug की पांच पीढ़ियां उत्पन्न हो सकती हैं। मतलब जो धान का पौधा लगाते हैं और धान का बीज आने तक और बीज को पौधे से हटाने तक, इस पूरे समय में जो Gundhi Bug होता है या फिर Rice bug होता है उसकी फाइव पीढ़ियां यानी पांच पीढ़ियां जन्म ले सकती हैं। इसके बाद है शीतकाल में Gundhi Bug निष्क्रिय हो जाते हैं, यानी ठंड के मौसम में जो Gundhi Bug, Rice bug या फिर leptocorisa आप लोग कह सकते हैं वो निष्क्रिय हो जाते हैं। सबसे पहले leptocorisa एग फॉर्म में होता है, उसके बाद निम्फ में, उसके बाद अडल्ट में, और इसका लाइफ साइकिल वन वीक रहता है एग में एंड निम्फ में रहता है थ्री वीक्स, उसके बाद अडल्ट रहता है वन मंथ। तो ये था इसका लाइफ साइकिल। आई होप आपको लाइफ साइकिल समझ आया होगा। मिल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कंट्रोल, प्रोविजन एंड लॉसेस के साथ। Thank you so much friends.